हेलो नमस्ते, मैं डॉक्टर संपूर्णा। आज मैं आपको बता रही हूँ fertility को बूस्ट करने के लिए कुछ मुख्य प्राणायाम। तो सबसे पहला प्राणायाम है नाड़ी शोधन प्राणायाम। ये क्लींजिंग प्रोसेस है नोस्ट्रल्स को ओपन करने के लिए, इनकी शुद्धि के लिए, बहत्तर हजार नाड़ियों की शुद्धि के लिए। तो सबसे पहले इसको करने के लिए आप किसी भी आसन में बैठिएगा और अपने लेफ्ट हैंड में टिश्यू पेपर या कोई रुमाल लीजिएगा, छोटा टॉवल भी ले सकते हैं आप। लेफ्ट हैंड में टिश्यू पेपर लीजिएगा, राइट हैंड किस तरह से प्रणव मुद्रा या नासिका मुद्रा बनाएंगे। राइट Nostril को इस तरह से क्लोज कीजिएगा और सबसे पहले स्टार्ट करेंगे लेफ्ट Nostril से। तो एक्सहेल एक्सहेल एक्सहेल, हर बार आपको एक्सहेल करना है। जब आप एक्सहेल करेंगे तो हर बार पेट अंदर और सांस बाहर, देखिए इस तरह से। तो एक एक Nostril से टेन टू ट्वेंटी टाइम्स करना है, ओनली एक्सहेल एक्सहेल एक्सहेल। इस तरह से पहले लेफ्ट Nostril को क्लियर करेंगे और इसी के बाद सेम इसी तरह से <clears throat> left Nostril को भी क्लोज करेंगे एंड राइट Nostril से भी सेम इसी तरह से एक्सहेल एक्सहेल एक्सहेल। इस तरह से टेन टू ट्वेंटी टाइम्स आपको करना है नाड़ी शोधन प्राणायाम। एक्सहेल एक्सहेल एक्सहेल, झटके के साथ, प्रेशर के साथ नोस्ट्रल्स को ओपन करने के लिए, उनकी क्लींजिंग के लिए, शुद्धि के लिए, जितना भी नोस्ट्रल्स में म्यूकस है, लिक्विड है, गंदगी है, डस्ट पार्टिकल्स है, पॉल्यूशन पार्टिकल्स है, उन्हें बाहर निकालने के लिए। इसके बाद जब आप प्राणायाम करते हैं तो बहुत अच्छे से प्राणायाम होता है और सांस अच्छे से आने लगती है। इसके बाद नेक्स्ट प्राणायाम है कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम करने के लिए आप वज्रासन में बैठिएगा, दोनों हाथों को साइड में रखिएगा। यदि आपको वेट लॉस भी करना है तो दोनों हाथों की आप सूर्य मुद्रा बना सकते हैं। ये एक ऐसी मुद्रा है जिसको बनाने में बनाने पर आपके बॉडी में हीट जनरेट होने लगती है और जो भी एक्स्ट्रा फैट है वो बर्न होने लगता है। तो दोनों हाथों की सूर्य मुद्रा बना के आप अपने नीज पे रखिएगा, बैकबोन को सीधा रखिएगा। कपालभाति प्राणायाम में आपको एक सेकेंड में एक बार एक्सहेल करना है। जब आप एक्सहेल करेंगे तो हर बार पेट अंदर जाएगा और सांस बाहर आएगी। झटके के साथ, प्रेशर के साथ करना है आपको, ओनली एफर्ट के साथ एक्सहेल करना है, इनहेल नहीं करना है। ऑटोमेटिकली यदि सांस अंदर जाती है तो कोई बात नहीं, जाने दीजिएगा। तो इस तरह से देखिए, आप चाहें तो आईज को क्लोज भी करके रख सकते हैं।
इस तरह से हर बार पेट अंदर, सांस बाहर, एक सेकंड में एक बार, झटके के साथ, प्रेशर के साथ। अगर आप एज अ बिगनर हैं, आपको आदत नहीं है कपालभाति करने की, तो आप थर्टी टाइम से स्टार्ट कर सकते हैं, यानी कि आप एक बार में थर्टी स्ट्रोक्स ही कीजिएगा। जब आपकी कैपेसिटी बढ़ जाए तो आप इसको सिक्सटी सिक्सटी के थ्री सेट्स भी कर सकते हैं, हंड्रेड हंड्रेड के थ्री सेट्स भी कर सकते हैं, या फिर फाइव फाइव हंड्रेड के थ्री सेट्स भी कर सकते हैं। फाइव हंड्रेड का मतलब है लगभग तीन से पाँच मिनट लगेगा आपको एक राउंड कंप्लीट करने में। तो इस तरह से आप धीरे धीरे अपनी कैपेसिटी को बढ़ाइएगा और आपको डेली कम से कम पंद्रह मिनट के लिए करना है कपालभाति प्राणायाम। निन्यानवे परसेंट हेल्थ इश्यूज को दूर करने के लिए बहुत ही बेस्ट है कपालभाति प्राणायाम। चाहे आपको infertility की प्रॉब्लम हो, fertility को बूस्ट करना हो, रिप्रोडक्टिव हेल्थ इश्यूज है, या गैस की प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशन रहता है, पेट की प्रॉब्लम है, इंटेस्टाइन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, साथ ही वेट लॉस के लिए, लंग्स कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए, कैंसर को दूर करने के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट प्राणायाम है वो है भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम के लिए आप हो सके तो किसी भी मेडिटेटिव आसन में बैठिएगा, और अगर आपको मुश्किल लगता है तो आप सुखासन में भी बैठ सकते हैं। मैं इस तरह से पद्मासन में बैठी हूँ। नीज को मैट से टच करके रखिएगा, एकदम रिलैक्स होके बैठिएगा और अपने थंब के टिप से अपने ईयर कैप्स को क्लोज करके रखिएगा, चेस्ट को ओपन करके रखिएगा, शोल्डर जॉइंट्स को ओपन करके रखिएगा, एल्बोज को साइड में रखिएगा, फेस को सामने रखिएगा, अपने इंडेक्स फिंगर को फॉरहेड पे रखिएगा, तीनों फिंगर्स को मिला के सॉफ्टली आईज के ऊपर रखिएगा और फिर लंबी गहरी सांस भरेंगे लंग्स में, चेस्ट में जितना आप भर सकते हैं, और फिर एक्सहेल करते हुए आपको धीरे धीरे सांस को छोड़ना है भंवरे की साउंड करते हुए। जब आप ऐसी साउंड करेंगे तो आपका पूरा ध्यान आपके आईब्रोज के मिडल में थर्ड आई पर, आज्ञा चक्र पर होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं भ्रामरी प्राणायाम। इसके बाद आप अपनी दोनों हथेलियों को अच्छे से रब कीजिएगा।
और फिर अपनी दोनों आईज पर लगाइएगा, फेस पर लगाइएगा और जहाँ कहीं भी आपको कोई पेन रहता है, परेशानी है, वहाँ पर आप टच कराइएगा और अपनी हथेलियों को देखते हुए स्माइली फेस के साथ आईज को ओपन कीजिएगा। मैंने आपको भ्रामरी प्राणायाम केवल एक बार करके दिखाया है, आप इसको कम से कम ग्यारह टाइम्स जरूर कीजिएगा और बाद में धीरे धीरे आप इसको इक्कीस टाइम्स भी कर सकते हैं, एक सौ आठ टाइम्स भी कर सकते हैं। बहुत ही बेस्ट है, एक तो मेंटल हेल्थ के लिए बहुत बेस्ट है, साथ ही fertility को बूस्ट करने के लिए, रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए और स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, सिरदर्द, माइग्रेन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बहुत ही बेस्ट है। नमस्कार।